तारिक 14 नवेंबर आजनो दिन महीमा बाड दिन बाड को देशनी महमुली संपती छे नेहरू चाचाने बाड को खुब वहला आता तेमनो जन्म दिवस 14 नवेंबर भारतमा बाल दिन तरिके उजवामा आवे छे स्वतंत्र भारतमा जवाल लाल नेरू वड़ाप्रदान थया तेमने प्रकृती और प्रकृती ना संतान समा बाड को पर अनहद प्रेम तेव भार पुर्व कहता के बाड को भावी भारतना घडवई आजे बाड को ने आपने भुलियने ते माटे 14 नवेंबर आवतो पोतानो जन्म दिवस बाल दिन तरिके उजवानी इछा करी अने त्यार्थीज जवारलाल बाड को ना वहला नेरू चाचाने नामे जानिता जवारलाल नहरूनी राजकिय कारकिर्दी पर दुष्टिपात करिये तो भारत स्वतंत्र थायू औने भारतना प्रथम वड़ाप्रदान बनवानू सवभागिय तेमने प्राप्त थायू सत्तर वर्ष्टनी वड़ाप्रदान पदनी सु दिर्ग कारकिर्दी मा तेमने अनेक महत्वनी भूमी का पार पाड़ी औने विकट पड़कारोनों सामनों करियू स्वातंत्र तर भारतमा उद्योग अने खेतिक शेत्रमा जे नोंदपातर प्रक्ति थायू तेनू स्रेई पन नहरूने आपवामा आवे छेू नुतन भारतना आ अभिजात सर्जके भारत पाकिस्तानना भागलाना जेरने पचावियू चीन साथेना युदने पन जिर्वी जानीू वड़ा प्रदानना गरीमा पूर्ण पद पर होवा छता विवीत कारेक्रम अंतर्गत बाड़कोंने पूर्तो समय आपता बाड़कों प्रत्ये प्रेम राखो अने बाड़कोंनी पूरी कारजी राखवी एस समाजनू करतविया छे। नहरू चाचानों बाड़कों प्रत्ये प्रेम एक आखुपुस्तक भराय अटला उदाहरणों थी भरपूर छे। पहला करतविया पहला फर्द किसी मुलक के लिए किसी कौम के लिए क्या होता है पहला फर्द है अपनी आजादी को मदबूत करना और पायम रखना हर बात को इसी गजब से नापना होता है यह चीज हमारे मुलक के आजादी को पायम रखती है हमारे मुलक की एक्ता को पायम म izł辗したい हमारे मुल्क की तरक्षटी करेंगे न्यां अगर हम मिन से कोई इस बात को भूझ जाएंगे और और बातों को सामने रखें अगर हम अपनी जात को अकास को आगे रखे मुलक के अगर हम अपनी भाशा को आगे रखे मुलक के तो हम तबाह हो जाएंगे और मुलक तबाह होगा अपनी जगें पे सब बातें अच्छी हैं हमारा शहर है हमारा सूबा है मुहला है मुबारक हो हमको हमारा खांदान है परिवार है प्रेम है हमें उससे लेकिन जहां हमने अपने परिवार को मुल्क के उपर रखा जहां हमने अपने शहर को प्रदेश को भाशा को संप्रदा को किशी चीज़ को हमने अपने देश के उपर रखा तो देश फिर से गिरने लगा और यकीन अंगिरेगा याद रखिए कि दुनिया में बहुत चारे आयब होते हैं बहुत चारी खराबिया होती है लेकिन एक आयब एक खराबी एक गुनाह एक पाप एक कमजोरी जो कुछ उसे कहिए समय बड़ी जो है वो डर है दर से जादा बुरी चीज़ को ही नहीं क्योंकि जित्ती खराबियां दुनिया में हैं सब डर की ओलाद एक दफे कौम में या इनसान में डर आ जाएगा तो फिर और सब खराबियां उसमें आ जाएगा वो जूटा होगा मक्कारी करेगा हर कसी की बात करेगा उसका सिद नीचा होगा उट नहीं सकता अगर हम में से कोई इस बात को भूल जाएं कि उनका पहला धर्मोकर सब्जे क्या है उन्होंने अपने मुल्क के साथ वफादारी नहीं की धोके से गल्ती से बात समझनी और आज की दिन हमें आपको समझनी है और इस बात का पतका इरादा करना है कि हम ऐसी कमजोरियों को हटाएंगे अपने मुल्क से बाड़क प्रभूनों पैगंबर छे संसार उपवर्णू पवित्र पुष्प एकले शिशु आ उक्तिने साकार करवा आजनों दिवस आपने परिवार शाड़ा औने समाधना बाड़कोने आपी औने तेमना निर्दोस आनन्दमा सभागी थाई